दोस्तों, हमारे देश में हर घर में अलग अलग तरीके से कड़ी बनती है। केरला स्टाइल हो, मारवाड़ी हो, पंजाबी हो, और उसमें भी हर घर में अलग अलग तरीके से बनती है। तो आज मैं आपको ये नहीं बताने वाला कि बेस्ट कड़ी कैसे बनेगी, पर आज मैं आपको ये बताऊंगा कि आप एक अच्छी कड़ी कैसे बनाओ जिसमें दही ना फटे, पकोड़े भी सॉफ्ट हों और टेस्ट भी हमेशा कंसिस्टेंटली अच्छा है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर मिक्सी में आधा कप बेसन लिया है और उसमें यहाँ पर 2 कप दही डाली है। तो पहला सवाल आता ही है दोस्तों कि दही कैसे यूज़ करनी है।
दही अगर खट्टी हो तो बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है, लेकिन बाय चांस अगर आप नॉर्मल दही का इस्तेमाल कर रहे हो तो दोस्तों आप उसको फ्रिज से बाहर रखना, रूम टेम्परेचर पर दही में हल्की सी खटास आ जाएगी और उसका टेम्परेचर भी सेट हो जाएगा।
मैंने यहाँ पर नॉर्मल दही ली है तो इसलिए 2 कप ली है। अगर ज़्यादा खट्टी है आपकी दही तो 1 कप से भी आपका काम हो सकता है। बेसन और दही के साथ साथ इस टाइम पर आप थोड़ी सी हल्दी ज़रूर डालना और थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर ये भी इसी टाइम पर डालना, और कुछ मत डालना दोस्तों। पहले दही, बेसन, हल्दी और लाल मिर्च को अच्छे से मिक्सी में घुमा लेना लगभग 1 मिनट के लिए। मैंने यहाँ पर मिक्सी का इस्तेमाल जानबूझ के किया है दोस्तों, वो इसलिए है क्योंकि दही और बेसन मिक्सी में बहुत अच्छे से मिल जाते हैं।
आप अपने हाथ से या मथानी से आराम से मिला सकते हो दही को बेसन के साथ, लेकिन उसमें आपको मेहनत बहुत करनी पड़ेगी। और अगर आप 100% परफेक्ट रिजल्ट चाहते हो तो आप मिक्सी का ही इस्तेमाल करना दोस्तों, एकदम बढ़िया रिजल्ट आएगा।
तो जब दही और बेसन अच्छे से मिल जाए फिर आप यहाँ पर मिक्सी खोलना और अब यहाँ पर पानी डालना। पानी कितना डालना है, जितना आपका बेसन है उसका 10 गुना आपने पानी डालना है। तो टोटल हुआ 5 कप पानी इस रेसिपी के हिसाब से। मेरी मिक्सी में 3 कप ही फिट आया था तो अभी 3 कप ही डाले हैं। बाकी जो 2 कप बचते हैं वो मैं बताऊंगा आपको कब डालने हैं, क्योंकि मिक्सी में इतना पानी डालना मुश्किल है।
अच्छा, बेसन को ना थोड़ा टाइम लगता है दही को एब्जॉर्ब करने में, पानी को एब्जॉर्ब करने में, तो अब ये बेस बनाकर इसको थोड़ा साइड में रखना जब तक हम यहाँ पर पकौड़ों का काम कर लेते हैं।
तो पकौड़ों के लिए मैंने यहाँ पर 1 कप बेसन में नमक डाला है, हल्दी डाली है, थोड़ी सी अजवाइन ज़रूर डालना, 1 चम्मच तक मैंने कसूरी मेथी भी डाली है फ्लेवर एनहांस करने के लिए, हींग ज़रूर डालना। और अब आपने पानी डालना है, लेकिन पानी इंस्टॉलमेंट्स में डालना है, एकदम से सारा पानी मत डालना, नहीं तो बैटर बहुत पतला बन जाएगा। अगर आप अच्छे पकोड़े बनाना चाहते हो तो मेरी इन 5 बातों को आप बहुत ध्यान से सुनना। पहला कि पकोड़ों के बैटर को हमेशा थोड़ा सा गाढ़ा ही रखना, पतला मत करना दोस्तों, नहीं तो आपको उतनी ही मेहनत करनी पड़ेगी। दूसरी बात, अभी आप बैटर का कलर ध्यान से देखना, और अगर इस बैटर को मैं पानी में डालूंगा तो आप देखना कि ये कैसे डूब जाता है। तो इसमें हवा डालनी बहुत ज़रूरी है। तो आप क्या करना, विस्क लेना और घड़ी से देखकर 4 से 5 मिनट तक लगातार इसको फेंटना, अच्छे से फेंटना दोस्तों, एक ही डायरेक्शन में। ना सिर्फ ये स्टेप करने से इसमें हवा आती है बल्कि बेसन में स्ट्रेंथ भी आती है, जिससे कि पकोड़े अपना स्ट्रक्चर होल्ड करके रखते हैं। आप ये देखो, इतना फेंटने के बाद इनका कलर तो चेंज हुआ ही है, और तो और अगर मैं इनको पानी में थोड़ा सा पकोड़े का बैटर डालूं तो ये एकदम फ्लोट करने लग जाएगा।
ऐसे बैटर को फेंटने के बाद ही आप ये सारी चीज़ें डालना, जैसे कि हरी मिर्च, अदरक, धनिया। अगर प्याज यूज़ करना चाहते हो तो वो भी इसी टाइम पर डालना। आप चाहे प्लेन बनाओ या चीज़ें डाल के बनाओ, ये चीज़ ज़रूर डालना। ये है दोस्तों थोड़ा सा बेकिंग सोडा। इतने से बेकिंग सोडा से बहुत फ़र्क पड़ेगा आपके पकौड़ों में। आप बोलोगे कि भरत भाई हमने इतना फेंटा है तो बेकिंग सोडा डालने का क्या लॉजिक है?
बेकिंग सोडा से दो बड़ी अनोखी चीज़ें होती है यहाँ पर। एक तो वो जो छोटे छोटे हमने एयर पॉकेट्स बनाए ना फेंट के, वो और बड़े हो जाते हैं बेकिंग सोडा डालने से। दूसरी, क्योंकि बेकिंग सोडा अल्कलाइन है, ये इसकी सरफेस को भी इफेक्ट करता है, वो मैं अभी आपको बाद में दिखाऊंगा। बस मैं इतना बोलता हूँ, अगर आपको 100% सॉफ्ट पकोड़े बनाने हैं तो आप बेकिंग सोडा थोड़ा सा जरूर डालना।
खैर, ऐसे ही हम चौथे पॉइंट पर आते हैं पकोड़े बनाते वक्त। आप नॉर्मली जब पकोड़े बनाते होगे तो आप देखते होगे कि जब आप तेल में डालते हो तो उनकी पूंछ सी बन जाती है, है ना? तो दोस्तों गलती ये है कि आप तेल बहुत ज़्यादा यूज़ करते हो। आप दोस्तों कम तेल में पकोड़े बनाकर देखना, परफेक्ट बनेंगे, एकदम गोल। मैं आपको दिखाता हूँ कैसे। तेल हमेशा उतना होना चाहिए कि आप बैटर जब डालो तो वो आधे पकोड़े को कवर करे, पूरे को नहीं, ताकि जब हम बैटर छोड़ेंगे अपने आप ही बैटर रेस्ट करेगा और पूरे पकोड़े में मर्ज कर जाएगा, मिल जाएगा। ये देखो आप स्लो मोशन में कैसे जुड़ रहा है। और जैसे ही आप बैटर को छोड़ दो तो फिर कुछ ही सेकंड्स में आप यहाँ पर गरम-गरम तेल पकोड़े के ऊपर डाल देना। इससे पकोड़ों की ऊपर की सरफेस भी अच्छे से पक जाएगी। आपको हमेशा पकोड़ों को मीडियम लो फ्लेम पर फ्राई करना है ताकि अंदर से बिल्कुल भी कच्चे ना रहे, और आराम आराम से करना, एकदम परफेक्ट पकोड़े निकल कर आएंगे दोस्तों। आप ये देखो मैंने इनको फ्राई किया है गोल्डन ब्राउन होने तक, या जब तक ये ऐसे नहीं दिखने लग जाते। अब मैं आपको काट के भी दिखाता हूँ, है ना एकदम परफेक्ट दोस्तों। और बेकिंग सोडा डालने से क्या हुआ है कि जो इनकी बाहर की जो सरफेस होती है ना, वो थोड़ी सी पतली हो गई है, और ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिससे ये कड़ी सारा पानी पी जाएगी।
अब आप बोलोगे कि भरत भाई एक पांचवा पॉइंट भी तो है ना पकोड़े बनाने में, तो दोस्तों अभी नहीं बताऊंगा, थोड़ी देर बाद बताता हूँ, ज्ञान बहुत हो गया, पहले फटाफट से कड़ी बनाते हैं।
तो दोस्तों मैंने कड़ी बनाने के लिए स्पेशली एक भगोना लिया है। भगोना परफेक्ट यूटेंसिल है कड़ी को काटने के लिए। आप इसमें थोड़ा सा तेल डालना और गरम-गरम तेल में ही आप ये सारी चीज़ें डाल देना। थोड़ी सी हींग, मस्टर्ड सीड्स, मैंने यहाँ पर धनिया के दाने थोड़े से कूट के डाले। इसके साथ साथ आपने डालना है जीरा, कड़ी पत्ता और कटी हुई हरी मिर्चें। ये सारी चीज़ों को दोस्तों आप तेल में अच्छे से भुनना, तभी अपना ये फ्लेवर छोड़ेंगी। और जैसे ही ये अच्छे से भुन जाए फिर आप यहाँ पर अदरक डालना और मेथी दाना डालना। अदरक और मेथी दाना बाद में इसलिए डाला है ताकि ये कड़ी को कड़वा ना बनाए। अगर आप इनको भी भुन दोगे तो ये कड़ी को कड़वा कर देंगी। अब आप यहाँ पर वो जो कड़ी का हमने बेस बना कर रखा था ना मिक्सी में, वो डाल देना। और मैंने बोला था ना वो 2 कप पानी रह गए थे, तो वो 2 कप पानी मिक्सी में अच्छे से डालकर एक एक कोना निकाल लेना आप दोस्तों। और अब आपने दोस्तों यहाँ पर थोड़ी सी मेहनत करनी है, 10 मिनट तक लगातार हाई फ्लेम पर आपने कढ़ी को चलाना है। चलाना बहुत ज़रूरी है। ऐसा इसलिए है क्योंकि बेसन को दही के साथ इमल्सिफाई होने में, जुड़ने में टाइम लगता है दोस्तों। अगर आप नहीं चलाओगे तो बेसन नीचे बैठ जाएगा और आपकी कढ़ी सही नहीं बनेगी।
अब आप बोलोगे कि भरत भाई आपने अभी तक इस रेसिपी में नमक तो डाला ही नहीं है। नमक इसलिए नहीं डाला है दोस्तों अभी तक क्योंकि नमक बेसन और दही को जुड़ने से रोकता है, और तो और इससे आपकी दही के फटने का भी डर होता है, इसलिए नहीं डाला है। जैसे ही अच्छे से उबाला आएगा ना तब आप नमक डालना।
10 मिनट तक कढ़ी को हाई फ्लेम पर अच्छे से पकाने के बाद आपका उबाला तो आ ही जाएगा, लेकिन बेसन और कढ़ी अच्छे से मिल जाएंगे। तो अब इस टाइम पर आप यहाँ पर नमक डाल देना। 1 चम्मच तक मैंने कसूरी मेथी भी डाली है फ्लेवर एनहांस करने के लिए। और अब आराम से आपको कढ़ी को काढ़ना है। काढ़ते वक्त मैं हमेशा इस बात का ध्यान देता हूँ कि ढक्कन जो है वो पूरा नहीं लगाता, थोड़ी सी जगह छोड़ता हूँ ताकि ये ना हो कि कढ़ी उबलते हुए बाहर ही आ जाए। ऐसा आप 5 मिनट के लिए करना। अब मीडियम लो फ्लेम पर कढ़ी को 5 मिनट के लिए ऐसे करने देना, फिर ढक्कन हटाकर एक बार चला देना और फिर 5 से 10 मिनट तक ऐसे ही करने देना। इन टोटल आपको 15 से 20 मिनट लगेंगे, उतने में कढ़ी आपकी आराम से कट जाएगी। अब आपको पता कैसे चलेगा कि आपकी कढ़ी कट गई है? दोस्तों, जब कढ़ी आपकी कट जाएगी तो कढ़ी थोड़ी सी गाढ़ी होनी शुरू हो जाएगी, ऊपर इसकी एक मलाई आ जाएगी। ये देखो साइड में भी आपको मलाई दिखने लग जाएगी और कढ़ी में एक अलग सी चमक आ जाएगी। तो बस जब ऐसा हो जाए तो आप गैस को बंद कर देना। और फिर आता है पांचवा सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट हमारे पकौड़ों के लिए कि गैस को बंद करने के बाद गरम कढ़ी में आपने पकोड़े डालने हैं। ये ना बड़ा ही टेक्निकल सा पॉइंट है पकोड़ों को डालना,
कि अगर आपने सोडा का इस्तेमाल किया है पकोड़े बनाते वक्त तो पकोड़े किस टाइम पे डालने हैं? तो दोस्तों आपने पकोड़े इसी टाइम पर डालने हैं जब आपकी कढ़ी कड़ जाए और आप गैस बंद कर दो। लेकिन अगर आपने सोडा का इस्तेमाल नहीं किया है तो आप थोड़ी पहले यानी कि एंड में जब कढ़ी कड़ रही है तब भी आप डाल सकते हो पकोड़ों को।
लेकिन मैंने जैसे आपको बताया था कि सोडा की वजह से बाहर की लेयर पतली हो जाती है, तो उससे क्या होगा कि आप ये देखो, ध्यान से सुनो, आप सुन भी सकते हो कि एक एक पकोड़ा कैसे पानी को एब्जॉर्ब कर रहा है। ये देखो दोस्तों, छोटे छोटे बुलबुले। ऐसे आप 10 मिनट के लिए छोड़ना ढककर और पकोड़े अपने आप ही फूल जाएंगे और सारी कड़ी को अच्छे से एब्जॉर्ब कर लेंगे। अब वैसे तो दोस्तों अभी कड़ी पूरी तैयार है, लेकिन एक तड़का कड़ी पे हो तो और ही मज़ा आ जाता है। तो मैंने यहाँ पर देसी घी में थोड़ी सी हींग डाली है, मैंने 2 लाल मिर्चों को तोड़ के डाला है, थोड़ा सा कड़ी पत्ता डाला है। एंड में आप कश्मीरी लाल मिर्च डालना, लेकिन ज़्यादा मत पकाना कश्मीरी लाल मिर्च डाल के, नहीं तो रंग काला भी हो सकता है। फटाफट से तड़का आप कड़ी के ऊपर डालना और उसको ढक देना ताकि सारी खुशबू बरकरार रहे। और बस दोस्तों आप देखना एकदम परफेक्ट कड़ी बनकर आएगी। इनफैक्ट आप पकोड़ों को ध्यान से देखो कितने ज़्यादा फूल चुके हैं दोस्तों। और अगर आपको कोई भी डाउट है कि पकोड़े सॉफ्ट हैं या नहीं है, तो एकदम सुपर सॉफ्ट पकोड़े हैं दोस्तों। मज़ा ही आ जाएगा आपको और 100% परफेक्ट कड़ी बनेगी हर एक बार।
अब दोस्तों ये तो हो गई मेरी सारी मेहनत कड़ी पे। आज मैं आपको ये नहीं बोलूंगा कि ये वीडियो देखो वो वीडियो देखो, आज मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन मेरा ये है कि कड़ी बनाते वक्त हम इतना पानी क्यों डालते हैं शुरुआत में और बाद में काटते वक्त वो सारा पानी उड़ाते हैं, हम ऐसा क्यों करते हैं? आपने कभी सोचा है? इसका आंसर इस पूरी वीडियो में कहीं ना कहीं है। देखते हैं कॉमेंट सेक्शन में सही जवाब कौन देता है और जो सही जवाब देगा मैं उसके कॉमेंट को हार्ट जरूर दूंगा।